इस वीडियो में आप सबको मैं पढ़ाने वाला हूं इल्तुतमिश का इतिहास, जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा ऐतिहासिक तथ्यों के बारे में, इल्तुतमिश के परिचय के बारे में, इल्तुतमिश के आक्रमणों के बारे में और स्थापत्य कला एवं साहित्य के बारे में। तो इन चार चीज़ों की चर्चा मैं इस वीडियो में करने वाला हूं। वीडियो आप लोग पूरा देखिए ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। ये वीडियो केवल प्रतियोगी परीक्षा के लिए बनाया गया है। अगर आपको डिटेल में इतिहास पढ़ना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में लिंक दी गई है Website की, तो वहां से जाके आप पढ़ सकते हो। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं इल्तुतमिश का इतिहास। ये है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। सबसे पहले बात करेंगे ऐतिहासिक तथ्यों की, क्योंकि अगर हम किसी का इतिहास पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि इसका मूल इतिहास कहाँ पर मिलता है। तो सबसे पहले ऐतिहासिक तथ्यों की चर्चा करेंगे। ऐतिहासिक तथ्यों में सबसे पहला नाम आता है तबकात ए नासिरी का। तबकात ए नासिरी के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया था इसके ऊपर, जिसमें मैंने बहुत डिटेल से आपको पढ़ाया था। अगर आपको डिटेल से पढ़ना है तो वीडियो को देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और यहाँ पर मैं एक बेसिक चर्चा करने वाला हूँ तबकात ए नासिरी के बारे में। तबकात ए नासिरी की रचना तेरहवीं शताब्दी में मिनहाज उस सिराज के द्वारा फारसी भाषा में की गई थी। तबकात ए नासिरी में मोहम्मद गौरी से लेकर नासिरुद्दीन महमूद के शासनकाल तक की जानकारी प्रदान की गई है। अगला ग्रंथ है सियासतनामा। सियासतनामा का आप लोगों ने नाम कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा। तो इसमें ऐसा क्या खास है? इसमें इल्तुतमिश के इक्ता व्यवस्था की जानकारी प्रदान की गई है सियासतनामा में, और इसकी रचना निजाम उल मुल्क के द्वारा फारसी भाषा में की गई थी। तीसरा ग्रंथ है अदा उस सलातीन। आपने इसका नाम शायद सुना होगा, क्योंकि अगर आपने इतिहास सही से पढ़ा होगा तो जरूर सुना होगा। इस ग्रंथ की रचना फक्र ए मुदब्बिर के द्वारा की गई थी और ये सुल्तान इल्तुतमिश को ही समर्पित है ये ग्रंथ। तो सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल की जानकारी के लिए वैसे तो बहुत सारे ग्रंथ हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो चर्चा में रहते हैं वो ये तीन रहते हैं, तो इनकी मैंने यहाँ पे चर्चा की है। तो ये तो थे ऐतिहासिक तथ्य। अब बात करते हैं इल्तुतमिश के इतिहास पर। सबसे पहले बात करेंगे इल्तुतमिश के परिचय पर। मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपको डिटेल से भी पढ़ना है इतिहास तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, तो वहां से जाके आप पढ़ सकते हो, क्योंकि ये वीडियो केवल प्रतियोगी परीक्षा के लिए मैं बना रहा हूं। तो यहाँ पर मैं बहुत जो चीजें फेमस थी उनकी चर्चा करूंगा। इल्तुतमिश, तो इल्तुतमिश का अर्थ होता क्या है वो पहले समझ लेते हैं। इल्तुतमिश का अर्थ होता है साम्राज्य का स्वामी।
और इल्तुतमिश का वास्तविक नाम था शमसुद्दीन इल्तुतमिश। आपको ये यहाँ पर ध्यान रखना है कि शमसुद्दीन इल्तुतमिश ये वास्तविक नाम था और इसको कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। इल्तुतमिश के पिता का नाम था ईलम खान, जो इलवारी तुर्क सरदार थे। इल्तुतमिश की बेगम का नाम शाह तुर्कान था और इल्तुतमिश के पुत्रों का नाम था नासिर उद्दीन महमूद, रुकनुद्दीन फिरोज शाह और मुइज उद्दीन बहराम शाह। इल्तुतमिश की एक ही पुत्री थी जिसका नाम था रजिया। इल्तुतमिश का धर्म सुन्नी इस्लाम था। मैं आपको बता दूं कि कुछ इतिहासकारों ने इल्तुतमिश को इल्वारी वंश का माना है। आपको ये कहीं ना कहीं पढ़ने को जरूर मिला होगा, लेकिन कुछ इतिहासकारों ने इल्तुतमिश को शम्सी वंश का माना है। तो यहाँ पे इतिहासकार एकमत नहीं है। कुछ इतिहासकार इल्वारी वंश लिखते हैं तो कुछ इतिहासकार शम्सी वंश लिखते हैं। इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। आपको ये यहाँ पे याद रखना है कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसको माना जाता है? इल्तुतमिश को माना जाता है। और दिल्ली सल्तनत की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये कई बार एग्जाम में ये आया है प्रश्न, तो इसको विशेष तौर पे आप याद रखें। अब बात करते हैं इल्तुतमिश के इतिहास पर। मैं आपको बता दूं कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक लाख जीतल में इल्तुतमिश को खरीदा था। जीतल तांबे के सिक्कों को कहा जाता था। और सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को सर ए जहांदार के पद पे नियुक्त किया था। देखिए, सर ए जहांदार, इसका मतलब होता है अंगरक्षकों का प्रधान। जैसे कि राजाओं के अंगरक्षक होते हैं, जैसे कि आज प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति जितने बड़े नेता हैं उन सभी के अंगरक्षक होते हैं, तो ठीक इसी तरह से राजाओं के भी अंगरक्षक होते थे। तो अंगरक्षकों का प्रधान पद पे नियुक्त किया था इल्तुतमिश को। किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने अमीर इस शिकार के पद पे नियुक्त किया था। अमीर इस शिकार ये एक राज दरबार से संबंधित अधिकारी होता था। इसके बाद ग्वालियर का अमीर बनाया था किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ग्वालियर का अमीर के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया था कि इल्तुतमिश के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था और बदायूं का सूबेदार बनाया था। तो आपको ये यहाँ पे याद रखना है कि सर ए जहांदार, अमीर ए शिकार, ग्वालियर का अमीर, बदायूं का सूबेदार। देखिए सूबेदार क्या होता है? सूबेदार सूबे का प्रधान अधिकारी होता है, उसे सूबेदार कहा जाता है।
अब बात करते हैं अमीर उल उमरा की। देखिए, अमीर उल उमरा की उपाधि इल्तुतमिश को किसने दी थी? मोहम्मद गौरी ने दी थी। दरअसल इसकी एक कहानी है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। 1205 में क्या हुआ था कि मोहम्मद गौरी ने खोखरों का दमन करने के लिए दिल्ली से कुछ सेना मंगवाई थी, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ इल्तुतमिश भी था। इल्तुतमिश ने क्या किया कि खोखरों का इतनी बुरी तरह से दमन किया कि उन्हें काट काट के झेलम नदी में फेंक दिया था। इल्तुतमिश के इसी कार्य से प्रसन्न होके मोहम्मद गौरी ने उसे अमीर उल उमरा की उपाधि प्रदान की थी। इल्तुतमिश की दूसरी उपाधि सुल्तान ए आजम थी। इसके बारे में मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं। देखिए, 1229 में बगदाद के खलीफा जिनका नाम था अल मुंतसिर बिल्लाह, अल मुंतसिर बिल्लाह के द्वारा इल्तुतमिश को सुल्तान ए आजम की उपाधि प्रदान की गई थी। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और भारत में सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक माना जाता है इल्तुतमिश को। वैधानिक उपाधि धारण करने वाला भी शासक माना जाता है इल्तुतमिश को। ये यहाँ पे आपको याद रखना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि सुल्तान इल्तुतमिश से पहले किसी भी मुस्लिम शासक ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी, इसीलिए इल्तुतमिश को पहला शासक माना जाता है जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की थी। सिंहासन की अगर बात करें तो इल्तुतमिश ने 1210 के अंत में कुतुबुद्दीन ऐबक के उत्तराधिकारी आराम शाह को पराजित करके सिंहासन प्राप्त किया था। शासक बनने के बाद इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली में स्थानांतरित कर ली थी और इस तरह से इल्तुतमिश को पहला मुस्लिम शासक माना जाता है जिसने दिल्ली को राजधानी बनाया था। उससे पहले किसी भी मुस्लिम शासक ने दिल्ली को राजधानी नहीं बनाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर में थी, जो आज पाकिस्तान में है। अब बात करते हैं पृथु का विद्रोह। देखिए, पृथु का विद्रोह ये बहुत फेमस माना जाता है और ये इल्तुतमिश के ही शासनकाल में हुआ था। अवध में एक विद्रोह हुआ था जिसे इल्तुतमिश ने दबा दिया था और उसी विद्रोह को पृथु का विद्रोह के नाम से जाना जाता है। तुर्कान ए चहलगानी, इसका नाम भी आप लोगों ने जरूर सुना होगा। देखिए, तुर्कान ए चहलगानी 40 गुलाम सरदारों का एक संगठन था जिसे इल्तुतमिश ने ही बनाया था और उसी को तुर्कान ए चहलगानी के नाम से जाना जाता था। और मैं आपको बता दूं कि इल्तुतमिश के प्रधानमंत्री का नाम था निजामुल्क जुनैद। इल्तुतमिश को न्यायप्रिय शासक भी माना जाता है क्योंकि इब्न बतूता ने लिखा है इल्तुतमिश के बारे में कि अगर किसी व्यक्ति को न्याय चाहिए होता था तो वह लाल वस्त्र पहनकर महल के बाहर दो सिर लगे हुए थे संगमरमर के, उनके गले में घंटियां बंधी हुई थी, तो उन घंटियों को जो व्यक्ति बजाता था उससे तुरंत न्याय प्रदान किया जाता था।
इक्ता व्यवस्था, मैं आपको बता दूं कि भारत में इक्ता व्यवस्था की शुरुआत इल्तुतमिश ने ही की थी। और इक्ता व्यवस्था क्या होती है इसके बारे में एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा और उसमें आपको पूरी डिटेल के साथ समझाऊंगा। तो बस आपको यहाँ पे इतना ही याद रखना है कि इक्ता व्यवस्था की भारत में शुरुआत किसने की थी? इल्तुतमिश ने की थी। शाही सेना का गठन, मैं आपको बता दूं कि भारत में सबसे पहले अगर किसी शासक ने शाही सेना का गठन किया था तो वो इल्तुतमिश ने ही किया था। और इसकी देखरेख के लिए एक विभाग होता था जिसका नाम था दीवान ए आरिज। तो यहां आपको इसको ध्यान रखना है। एक बात मैं आपको और बता दूं कि सेनापति का कार्य सुल्तान स्वयं करता था, उसके लिए किसी भी व्यक्ति को अलग से सेनापति नहीं रखा गया था। काजी उल कुजात, तो इसके बारे में मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं। इल्तुतमिश के शासनकाल में सुल्तान के बाद काजी उल कुजात का पद सर्वोच्च होता था, जो एक न्याय करने वाला अधिकारी होता था। तो आपको यहां पर समझ में आ गया होगा कि काजी उल कुजात क्या होता है, न्याय का अधिकारी होता था। शुद्ध अरबी सिक्के, तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि भारत में शुद्ध अरबी सिक्के चलाने वाला पहला शासक इल्तुतमिश को ही माना जाता है। तो ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं सिक्के, तो इनमें जो कुछ लिखा हुआ है ये अरबी में लिखा हुआ है। तो इस तरह के सिक्के इल्तुतमिश के द्वारा चलाए गए थे। चांदी का टका, देखिए चांदी के कुछ सिक्के जारी किए थे इल्तुतमिश ने, जिन्हें टका कहा जाता था। तांबे का जीतल, इसका मतलब है कि जो तांबे के सिक्के चलाए गए थे इल्तुतमिश के द्वारा, उन्हें जीतल के नाम से जाना जाता था। कुतुब मीनार का निर्माण, मैं आपको बता दूं कि कुतुब मीनार का निर्माण कार्य जो शुरू करवाया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, लेकिन निर्माण कार्य पूरा होने से पहले ही कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का जो निर्माण कार्य था वो पूरा करवाया था। तो इसीलिए आपको यहाँ पे याद रखना है इसको विशेष तौर पे कि कुतुब मीनार का जो निर्माण कार्य पूरा किसने करवाया था, इल्तुतमिश ने करवाया था। अतारकिन का दरवाजा, देखिए अतारकिन का दरवाजा जोधपुर में था और उसका निर्माण भी किसने करवाया था, इल्तुतमिश ने ही करवाया था। और ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको इसको यहाँ पे याद रखना है कि अतारकिन का दरवाजा जोधपुर में किसने बनवाया था, इल्तुतमिश ने। सुल्तानगढ़ी का मकबरा, ये भारत का पहला मकबरा माना जाता है और ये इल्तुतमिश ने अपने पुत्र नासिरुद्दीन महमूद की कब्र के ऊपर बनवाया था। आपको इसको विशेष तौर पर याद रखना है क्योंकि इसे भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, क्योंकि ये भारत का पहला मकबरा माना जाता है। मदरसा ए मुइज्जी, इसके बारे में आपको थोड़ा समझा देता हूँ।
दिल्ली में इल्तुतमिश ने एक मदरसे का निर्माण करवाया था और ये मोहम्मद गौरी के नाम पे करवाया था। मोहम्मद गौरी का नाम था मुइजुद्दीन मोहम्मद गौरी, कहीं कहीं साहबुद्दीन मोहम्मद गौरी लिखा हुआ है। तो मोहम्मद गौरी के नाम पे इल्तुतमिश ने दिल्ली में एक मदरसे का निर्माण करवाया था और उसका नाम था मदरसा ए मुइज्जी। और मैं आपको बता दूं कि नासरी मदरसे का निर्माण भी इल्तुतमिश के द्वारा ही करवाया गया था। मिन्हाज उस सिराज इल्तुतमिश के दरबारी कवि थे। मिन्हाज उस सिराज के अलावा इल्तुतमिश के दरबार में मलिक ताजुद्दीन भी रहते थे। अब बात करते हैं इल्तुतमिश के आक्रमणों पर। मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैंने उन आक्रमणों की चर्चा की है जो प्रतियोगी परीक्षा में पूछने लायक हैं और प्रतियोगी परीक्षा में पूछे गए हैं। अगर आपको डिटेल से आक्रमणों के बारे में जानकारी पढ़नी है तो Website की लिंक आपको कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह मिल जाएगी, तो वहां से जाके आप पढ़ सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं ताजुद्दीन यल्दूज की। मैं आपको बता दूं कि इल्तुतमिश के दो प्रमुख दुश्मन थे, जिनमें से पहला नाम आता है ताजुद्दीन यल्दूज का और दूसरा नाम आता है नासरुद्दीन कुबाचा का। तो इल्तुतमिश ने सबसे पहले क्या किया कि ताजुद्दीन यल्दूज के खिलाफ उसने अभियान किया और ये अभियान लगभग 1216 ईस्वी में किया था। और ताजुद्दीन यल्दूज गजनी के शासक थे। गजनी आधुनिक अफगानिस्तान में है। और ताजुद्दीन यल्दूज को पराजित किया और उसे बंदी बना के बदायूं में बंद कर दिया था और बाद में उसकी हत्या भी कर दी थी। इसके बाद इल्तुतमिश ने 1226 में रणथंभौर के किले पर विजय प्राप्त की थी। रणथंभौर का किला, जिसे अजय किला माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि 70 से ज्यादा शासकों ने उस पर अधिकार करने की कोशिश की थी, लेकिन वो कर नहीं पाए थे। और सबसे पहले इल्तुतमिश ने ही रणथंभौर के किले पर अधिकार किया था। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। रणथंभौर विजय के बाद 1228 में इल्तुतमिश ने सिंध और मुल्तान के शासक नासरुद्दीन कुबाचा के विरुद्ध आक्रमण किया। नासरुद्दीन कुबाचा ने क्या किया कि अपना राज्य ही छोड़ के वो भाग गया था। इसके बाद उसने क्या किया कि अपने पुत्र बहराम को संधि प्रस्ताव लेके इल्तुतमिश के पास भेजा। इल्तुतमिश ने उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। कुबाचा ने बहुत कोशिश की लेकिन इल्तुतमिश नहीं माना और अंत में कुबाचा ने क्या किया था कि सिंधु नदी में कूद के आत्महत्या कर ली थी। इल्तुतमिश का अधिकार मुल्तान, उच्च और सिंध तीनों जगह हो गया था। कुबाचा को पराजित करने के बाद 1230 में इल्तुतमिश ने बंगाल को दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बनाया था। बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने के बाद 1231 में इल्तुतमिश ने ग्वालियर के राजा, जिनका नाम था मंगलदेव, तो उनके विरुद्ध आक्रमण किया, लेकिन ग्वालियर के राजा मंगलदेव पराजित हुए और उन्हें अपना राज्य गंवाना पड़ा।
ग्वालियर विजय के बाद इल्तुतमिश ने संस्मारक मुद्रा जारी कर रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। तो ये संस्मारक मुद्रा क्या होती है, इसको थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, संस्मारक मुद्रा वो होती है जो किसी विशेष अवसर पर जारी की जाती है, उसे ही संस्मारक मुद्रा कहा जाता है। नागदा और अनहिलवाड़ा, तो यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। 1234 में इल्तुतमिश ने नागदा और अनहिलवाड़ा दोनों जगह पे आक्रमण किया था, लेकिन दोनों जगह पराजय का सामना करना पड़ा था। 1236 में इल्तुतमिश के द्वारा बामियान पर आक्रमण करने की योजना बनाई और उसने दिल्ली से प्रस्थान कर दिया, लेकिन 30 अप्रैल 1236 को रास्ते में ही इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी। बामियान आधुनिक अफगानिस्तान में है। ये था इल्तुतमिश का इतिहास। अगर आपको वीडियो समझ में ना आया हो तो आप इसे दोबारा दोबारा जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करो, शेयर करो और अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो।